येस, डियर स्टुडेंट्स, इस इस आई, आई फॉर, आई स्टी, इ, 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 इसे ए की आवाज आती है, है न, जैसे आप बोलते हैं, बिट, तो बी, आई, टी, बी को जब आई लगा, तो इ की आवाज आई, बी बन गया वो है न, इसी तरह से आई से हर लेटर के साथ आई की आवाज आती है, और किसी किसी लेटर के साथ, आई की आवाज भी आती है, ठीक है, चलिए इसके स्टेप से शेक करते हैं, ये भी टू लाइन्स में लिखा जाता है, आज कल हम जो करवा रहे हैं, वो टू लाइन्स वाले लेटर्स करवा रहे हैं, ये, फर्स को वापिस लाना है और फिर नीचे लाकर इसे split कर देना है और curve करके इसे tail लगाने है यह आई है और फिर इसके उपर गोल गोल बिंदी भी लगाने है फिर से देखें फर्स टेप straight line second step standing line third step वापिस और fourth पर split करना है और fifth step पर इसे curve देके यहाँ tail लगाने है चलिए learn हो गया आपको यह first step और यह second step फिर third step और फिर fourth step tail लगाने है और फिर यह बिंदी लगाने है dot लगाना है इसके उपर चलिए इसे बनाएंगे I for ice cream इ ऐ ए ए है न आता सालसा भी बोलो HE मैंम तो बोलती है मैंम को तो लिखना भी है आप भी बोलते भी जाए और लिखते भी जाए हैना फिर आपको यादबी हुजाएगा यह I होता है यह तो फिर बच्चों को पहचाना भी नहीं होती फिर मैं डांट लगाती रहती है चलिए आई बनाएंगे फिर से ये इसी लाइन पर वापिस लेकिए ऐसे नहीं करना यहां से यू नहीं लेकर आना यह गलत हो जाएगा इसको ऐसे लेकिए इसी लाइन के ओपर यहां तक लेकर आना फिर सप्लिट करना अलग करना है इसको ऐसे ठीक है यह राइट आ रहा है समझ में यह न अच्छा है न चलिए हमने बहुत सारे बना ली है अब मैं हमें एक और बना रही है इसको भी देखिएगा यह देखिए अब हमने आई बना चलिए हमने यह वाला पीस किया है आई फॉर आइस क्रीम और यह कैपिटल आई है कर्सिव हैंड में और यह स्मॉल आई है लेकिन अब देखे में आपको बोड़ी कि यह टी जैसा होता है अगर हमें टी लिखना हो तो हम कैसे लिखेंगे इसको फिर त्री लाइन्स में ले जा आती है ठीक है यह जो यह जो लाइन्स का मैच है वो आपका टी जैसा ही है ठीक है चलो तो हमें टी तो बनाना नहीं था यह तो आई बनाना था आई टू लाइन्स में और टी छी लाइन्स में बनती है ओके चलिए ओके हाव नाइस टे लाव यू डियर चिल्डरन